रावलपिंडी में पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज का दूसरा मैच खेला जा रहा है। इस टेस्ट मैच में भी बांग्लादेश का प्रदर्शन अभी तक बेहद शानदार रहा है। वो इस मैच में भी जीत हासिल करने की तरफ बढ़ रहे हैं। इस टेस्ट मैच में बांग्लादेश के विकेटकीपर बल्लेबाज लिटन दास ने अपने टेस्ट करियर का चौथा शतक बनाया था। उनकी इस शानदार पारी की वजह से बांग्लादेश ने इस मैच में वापसी की थी। दरअसल, पाकिस्तान की पहली पारी दो सौ चौहत्तर रन पर सिमट गई थी। इसके बाद बांग्लादेश की पहली पारी 26 रन पर छह विकेट खोकर संघर्ष कर रही थी। इसके बाद लिटन ने मेहंदी हसन के साथ 150 रन की साझेदारी करके टीम को मुश्किल हालात से निकाला। खुर्रम शहजाद ने मेहंदी हसन को आउट करके इस साझेदारी को तोड़ा था। मेहंदी हसन के आउट होने से पहले ही लिटन ने अपने करियर का चौथा शतक बना दिया था। इसी के साथ लिटन दास ने एक खास लिस्ट में शामिल हो गए हैं। इस खास लिस्ट में महेंद्र सिंह धोनी भी हैं। वो पाकिस्तान में शतक लगाने वाले छठे विदेशी विकेटकीपर बन गए हैं। आखिरी बार ये कारनामा इंग्लैंड के ऑली पोप ने साल 2022 में किया था। साल 2006 में ms ghoni ने फैसलाबाद में 148 रनों की पारी खेली थी। दूसरे टेस्ट मैच में भी बांग्लादेश की टीम जीत की तरफ बेआरएच रही है। बांग्लादेश को चौथी पारी में एक सौ पचासी रन का लक्ष्य मिला है। बांग्लादेश ने भी बिना कोई विकेट खोए बयालीस रन बना लिए हैं। पाकिस्तान की टीम दूसरी पारी में भी एक सौ बहत्तर रनों पर ही ढेर हो गई थी। इसके साथ ही अब पाकिस्तान पर सीरीज में क्लीन स्वीप का खतरा भी मंडरा रहा है। बांग्लादेश की टीम ने पहले टेस्ट मैच में जीत हासिल की थी।